हेलो नमस्कार, जय हिंद। मैं Vivek आप सबका Aim with rv परिवार पे स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं द्विघात समीकरण के मूल कैसे ज्ञात करेंगे, द्विघात समीकरण के गुणनखंड कैसे करेंगे। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। आइए चलते हैं आज के अपने पहले प्रश्न पे। आज का पहला प्रश्न क्या दे रखा है, एक्स स्क्वायर प्लस बीस एक्स प्लस छियानवे is equal to zero. इसके क्या निकालना है, गुणनखंड करना है आपको। तो सबसे पहले आप यहाँ से देखिएगा, जो ये प्लस का चिन्ह है, ये प्लस का चिन्ह आपको क्या डिनोट करेगा, इसका मतलब है कि हम छियानवे के जो दो गुणनखंड करेंगे, छियानवे के जो दो टुकड़े करेंगे उसको जोड़ने पर, इसका मतलब क्या होगा कि जो हम गुणनखंड करेंगे छियानवे के, वो दो जो गुणनखंड होंगे वो कौन कौन से दो गुणनखंड होंगे, तो आपको होंगे बारह और आठ, बारह और आठ, बारह और आठ, बारह और आठ की गुणा करेंगे तो कितना मिलेगा, तो हम कहेंगे छियानवे मिलेगा। और बारह और आठ जोड़ेंगे कितना, जोड़ने पर हमें कितना मिलना चाहिए, तो हम कहेंगे बीस मिलना है, मिलना चाहिए। इस चिन्ह का बस यही मतलब है कि जोड़ने पर हमें यह चीज़ मिलनी चाहिए। अब इस चिन्ह का देखो क्या मतलब होगा, इस चिन्ह का मतलब है यदि यहाँ पर प्लस होगा, यदि यहाँ पर क्या मिलेगा प्लस, तो आपके दोनों जो उत्तर आएंगे वो किस में आएंगे, माइनस में आएंगे। किस में आएंगे, दोनों उत्तर आपके माइनस में आएंगे। तो यहाँ पर आपका उत्तर क्या हो जाएगा, माइनस का बारह और माइनस का आठ। ये आपको पूरी मत्थापच्ची करने की जरूरत नहीं है, बस आपका उत्तर कितना आ जाएगा, माइनस का बारह और माइनस का आठ। कैसे पता लगाएं आप, सबसे पहले आप यहाँ पर देखोगे ये प्लस का चिन्ह है, तो इससे आपको पता चल गया कि हमको दो टुकड़े ऐसे करने हैं जिनको जोड़ने पर बीस आ जाए और गुणा करने पर छियानवे आ जाए। जब आपको यहाँ से ये क्लियर हो गया, अब अब आगे बढ़े, यहाँ पर देखिए प्लस है, जब प्लस होंगे तो आपके दोनों मूल किस में आएंगे, माइनस में आएंगे। तो यहाँ पर देखो माइनस का बारह होगा और माइनस का आठ होगा, यानी ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन ए जो होगा आपका सही जवाब होगा। आगे चलेंगे अगले प्रश्न पे। अगला देखो क्या कह रहा है, एक्स स्क्वायर माइनस उन्नीस एक्स प्लस चौरासी। तो यहाँ पर देखो प्लस का चिन्ह मिला, इसका मतलब क्या है कि चौरासी के हम ऐसे दो टुकड़े करेंगे जिनको जोड़ने पर कितना आ जाए, उन्नीस आ जाए। तो कितना कर सकते हो, तो आप करोगे बारह और सात, बारह सती चौरासी, और बारह और सात जोड़ोगे तो कितना मिल जाएगा, उन्नीस। क्लियर है। ये प्लस आपको क्या बता दिया, ये प्लस बता दिया कि जोड़ने पर उन्नीस आना चाहिए और गुणा करने पर इन दोनों का कितना आना चाहिए, तो चौरासी आना चाहिए। ठीक है, अब आगे चलेंगे। यहाँ पर जब माइनस होगा, जब यहाँ पर माइनस होगा तो आपके जो उत्तर आएंगे दोनों किस में आएंगे, प्लस में आएंगे। तो आपके मूल क्या हो जाएंगे, बारह और सात, यही आपके मूल हो जाएंगे बारह और सात, यानी ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन बी एकदम सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है। कैसे पता करें, आपको ध्यान रखना है। सबसे पहला कंसेप्ट आपको ध्यान क्या रखना है, वो आपको ध्यान ये रखना है कि आपको यहाँ ये वाला जब पॉजिटिव होगा, कैसा पॉजिटिव, यहाँ से आपको क्या सीखना है, यदि ये वाला पॉजिटिव है, ये वाला पॉजिटिव है तो आपको इससे ये वाला जब पॉजिटिव है तो इससे आपको सिर्फ ये पता चल गया कि हमको वो दोनों जोड़ने पर लाना है। और उसके बाद में जब पॉजिटिव के साथ में ये वाला आपको निगेटिव मिलेगा तो आपके दोनों मूल क्या हो जाएंगे, पॉजिटिव, और ये वाला यदि पॉजिटिव मिलेगा तो आपके दोनों मूल क्या हो जाएंगे, निगेटिव। क्लियर है। आगे चलेंगे अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न अब देखो क्या कह रहा है। अब यहाँ पर क्या आ गया है, इस चिन्ह में आपको मिलेगा माइनस। अभी तक दोनों में क्या मिला था, प्लस। जब प्लस मिला था तब क्या करते, अब जब कोई माइनस मिला है, माइनस का अर्थ क्या है, इसका मतलब ये है कि छियानवे के ऐसे हम दो टुकड़े करें, छियानवे के ऐसे दो टुकड़े करें जो घटाने पर आना चाहिए। अब देखो छियानवे के, अब हम यदि यहाँ पर बारह और आठ, बारह और आठ ले लेते हैं तो कितना होगा, बारह और आठ की गुणा करोगे तो छियानवे आएगा, लेकिन बारह में से आठ घटाओगे तो हमको बीस नहीं मिलने वाला। तो ये हम गुणनखंड बारह और आठ तो नहीं ले सकते। फिर अगला सोचो क्या ले सकते हैं, तो आप क्या ले सकते हो, देखो चौबीस और चार, चौबीस और चार, यदि हम चौबीस और चार, चौबीस चक्कू कितना हो जाएगा तो आप कहोगे छियानवे, और चौबीस में से यदि चार घटाओगे तो कितना मिल जाएगा, बीस घट मिल जाएगा। तो ये वाला चिन्ह चिन्ह आपको क्या डिनोट किया, ये वाला चिन्ह सिर्फ यही डिनोट किया है कि हमें करना क्या है, यहाँ पर घटाने पे लाना है कि जोड़ने पे लाना है। तो यहाँ पर माइनस था तो हम क्या किए, घटा करके वैल्यू निकालना है आपको। कितनी हो गई, चौबीस और चार। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या दे रखा है, माइनस, यहाँ पर माइनस दे रखा होगा तब क्या करोगे, यहाँ पर जब माइनस दे रखा, जो भी चिन्ह दे रखा होगा वही वैल्यू छोटी वाली होगी। यहाँ पर माइनस दे रखा है तो देखो आपके कितने आए, चौबीस और चार, इसमें से छोटा कौन है तो आपको होगी चार, यानी चार माइनस का होगा और ये प्लस का हो जाएगा। छोटी वैल्यू माइनस की, बड़ी वैल्यू प्लस की। क्लियर है। कब, जब यहाँ पर माइनस है, जब माइनस है तो छोटी वैल्यू माइनस की और बड़ी वैल्यू प्लस की होगी, यानी ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, तो हम कहेंगे ऑप्शन आपका यहाँ पर ए सही होना चाहिए, ये वाला, यहाँ पर ये माइनस होगा और ये प्लस होगा। क्लियर है, यानी ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन सी जो होगा वो एकदम सही जवाब होगा। ठीक है, चलो आगे चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न देखो क्या कह रहा है। अगला प्रश्न भी यहाँ पर माइनस मिला, इसका मतलब क्या है, हमको घटा के लाना है, यानी चौरासी, चौरासी के फैक्टर करोगे कौन कौन से आ जाएंगे, तो हम कहेंगे अट्ठासी और कितना ले लें तीन, अट्ठासी तिया कितना हो जाएगा चौरासी, और अट्ठासी अट्ठाईस में से, सॉरी अट्ठाईस में से तीन घटाओगे तो कितना बच जाएगा, तो हम कहेंगे पच्चीस, यानी चौरासी के दो फैक्टर करोगे कितने आ जाएंगे, अट्ठाईस और तीन, एग्जैक्ट अट्ठाईस और तीन, और अट्ठाईस और तीन की गुणा करोगे तो चौरासी मिलेगा, अट्ठाईस में से तीन घटाओगे तो कितना बचेगा, पच्चीस बचेगा। आप देखो यहाँ पर क्या है, प्लस है, प्लस है तो आप क्या करोगे, छोटी वैल्यू प्लस होगी, है ना, छोटी वैल्यू कौन सी है, तीन की, तो ये प्लस की हो जाएगी और ये वाली माइनस की हो जाएगी, तो आपकी मान क्या आ जाएंगे, माइनस का अट्ठाईस और प्लस के तीन।
क्यों छोटी वैल्यू? जब यहाँ पर माइनस होगा, अब आपको ध्यान देना है, जब यहाँ पर माइनस होगा, ये माइनस होगा, ठीक है, उसके बाद में ये ये जब ये माइनस होगा तब इधर वाले कंसेप्ट क्या करेंगे, यदि प्लस का है तो छोटी वैल्यू प्लस की, माइनस है तो छोटी वैल्यू माइनस की, और जब यहाँ पे प्लस होगा तब जस्ट ये वाले अपोजिट हो जाते हैं। क्लियर है? तो यार इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन सी जो होगा तो एकदम सही जवाब होगा। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। देखो क्या कह रहे हैं, जब यहाँ पर आपको क्या मिला, प्लस है, जब यहाँ पर कितना है, प्लस है, ये सिर्फ क्या बताता है, जोड़ने पे लाना चाहिए हमें। अब यहाँ पर जब प्लस होगा तब ये वाली जो वैल्यू यहाँ पर जो लिखी, ये वाली क्या लिखी, प्लस, तो आपके दोनों उत्तर क्या हम आएंगे, माइनस में आएंगे। कब? जब यहाँ पर प्लस होगा, तो जब यहाँ प्लस है तो यहाँ पर जो प्लस होगा तो इनकी दोनों वैल्यू प्लस में आएंगे। अगला, जब यहाँ पर प्लस है तो यहाँ की जो माइनस देखा तो दोनों वैल्यू प्लस की आएंगी। क्लियर है? अगला, जब यहाँ पर माइनस दे रखा होगा तो यहाँ पर इस, यहाँ माइनस के इसके माइनस का मतलब है घटाने पर, और इस वाले माइनस का मतलब क्या हो जाएगा कि जो छोटी वैल्यू होगी वो माइनस की आएगी। अगला देखो, इसमें क्या दे रखा है, ये वाले माइनस का मतलब क्या है कि घटाने पर प्राप्त होगा, और इसके बाद देखो ये प्लस है तो छोटी वैल्यू क्या हो जाएगी, प्लस की, और बड़ी वैल्यू माइनस की हो जाएगी। अगले प्रश्न पे चलें अब। चलो अगला प्रश्न देखो क्या कह रहा है। अगला प्रश्न कह रहा है तीन एक्स स्क्वायर माइनस उन्नीस एक्स प्लस तीस बराबर जीरो, इसका मान ज्ञात करना है। इसके मान के लिए आप यहाँ पर पीछे देख लीजिएगा, ये वाले सवाल जो थे यहाँ पर सिर्फ एक्स स्क्वायर आ रहा था, यहाँ पर सिर्फ एक्स स्क्वायर आ रहा था, और इसमें क्या आया है, इसमें तीन एक्स आया है। जब इस पैटर्न पर मिलेगा इस कॉल तो इसमें क्या किया जाता है, तीस को मल्टीप्लाई करेंगे तीन की, है ना, तो तीस को मल्टीप्लाई करोगे तीन से तो कितना हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा। कितना मिला हमें, नब्बे मिला। अब नब्बे के हमको दो फैक्टर करने हैं, नब्बे के दो टुकड़े करने हैं, जिनको नब्बे के दो टुकड़े करेंगे। यहाँ ये प्लस क्या डिनोट करता है कि जिनको जोड़ने पर कितना आना चाहिए, उन्नीस आना चाहिए। तो हम कह दें आप यहाँ पे दस और नौ हो जाएगा फैक्टर, कितना हो जाएगा, दस और नौ हो जाएगा, क्योंकि ये प्लस डिनोट करता है कि हमें जोड़ने पर आने चाहिए। अब देखो यहाँ पर माइनस है तो इसका मतलब क्या होगा कि दोनों वाल जो होंगे वो पॉजिटिव आएंगे, दोनों कहाँ आएंगे, प्लस और प्लस क्या आएंगे। तो क्या आपका उत्तर दस और नौ होगा? तो आपको होगे बिल्कुल नहीं होगा। तो फिर उत्तर क्या होने वाला है, उत्तर हमेशा जो यहाँ पर देखोगे जो इसके साथ में लगा है, कौन सा, जो यहाँ पे ये लगा है, इसी को इससे डिवाइड कर देंगे। तो तीन है तो उत्तर आपका आएगा दस बटे तीन और ये आ जाएगा नौ बटे तीन, यानी दस बटे तीन और इसको करोगे तो कितना आ जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा तो ये कितना आ जाएगा, तीन। तो आपका उत्तर कितना मिलने वाला है, तो आपको हो गए दस बटे तीन और कॉमा तीन, यानी ऑप्शन कौन सा मिल जाएगा, ऑप्शन आपका बी जो होगा वो एकदम सही जवाब होगा। क्लियर है? चलो आगे प्रश्न पे चलते हैं।
अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगले प्रश्न को ध्यान से समझिएगा। यह कौन सा प्रश्न है, रूट का प्रश्न है। ठीक है, इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे। देखो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो यहाँ रूट दे रखा है, कितना दे रखा है, तो आप कहोगे तीन। ठीक है, तीन से ये रूट नहीं, हम तीन से इस वाले को भाग कर देंगे, इस वाले को भाग कर देंगे, यानी अड़तालीस को तीन से हम भाग कर लेंगे। ठीक है, भाग करोगे तो कितना मिलेगा, तो आप कहोगे सोलह। कितना मिल गया, सोलह। ठीक, अब हम सोलह के ऐसे दो गुणनखंड करेंगे। ये माइनस क्या बताता है, ये माइनस बताता है कि घटाने पर, तो सोलह के हम ऐसे दो गुणनखंड करेंगे जो घटाने पर कितना मिल जाए हमें, तो कहोगे छः मिल जाए। तो यहाँ देखो आठ और दो, आठ और दो ले लेते हैं, आठ और दो की गुणा करोगे कितना आ जाएगा, तो आपको होगे सोलह, और आठ में से दो जाएगा तो कितना बचेगा, छः। तो आपके फैक्टर क्या मिल गए हैं, आपके मिल गए हैं आठ और दो। ठीक है, कितने मिले हैं, आठ और दो। चलो अब देखो यहाँ पे, यहाँ पर जब माइनस था और यहाँ पर भी ये माइनस है, जब माइनस है तो यहाँ से इस माइनस से क्या मतलब है, जो छोटी वाली वैल्यू होगी वो माइनस की हो जाएगी और बड़ी वाली वैल्यू प्लस की हो जाएगी। अब जो ये रूट तीन था इसको इन्हीं के साथ में चिपका देना है, ये चिपका देना है। तो आपके मान क्या आ जाएंगे, आठ रूट तीन कॉमा दो रूट तीन, ये आपके मान निकलेंगे। क्लियर है, समझ में आया? एक बार फिर से बता दें। चलो क्या करना है आपको, यहाँ देख लीजिएगा एक मिनट। देखो क्या करना होता है, जो ये रूट दे रखा है इस रूट से हम इधर वाली वैल्यू को भाग कर लेंगे, यानी अड़तालीस को हम किससे भाग कर देंगे, तीन से, तो कितना मिल गया हमें, तो आपको हो गया सोलह मिल गया। अब हमको ये जो वैल्यू दे रखी है इसका मतलब कि इस चिन्ह का मतलब क्या है, इसका मतलब है घटाने पर। तो सोलह के ऐसे हम दो फैक्टर करेंगे जो घटाने पर कितना मिल जाए हमें, छः मिल जाए, ये वाला छः मिल जाए, यहाँ पे जितना लिखा रहेगा। अब देखो आठ और दो कर लिए तो आपके मान क्या आ गए, आठ और दो। ये वाला माइनस क्या बताता है, बताता है छोटी वैल्यू माइनस की होगी, बड़ी वैल्यू प्लस की होगी, और जो ये रूट हटाए थे ये रूट इसके साथ में चिपका देंगे, ये रूट इसके साथ में चिपका देंगे, तो ये आपकी वैल्यू हो जाएंगी आठ रूट तीन और माइनस का दो रूट तीन। क्लियर है? चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला देखो प्रश्न क्या कह रहे हैं, y square minus two root two y minus का चौबीस। तो देखो चौबीस है, ये चौबीस, इसको किससे भाग करोगे, इसको भाग करोगे, यहाँ पे देखो रूट दो है तो दो से भाग कर दोगे, दो से भाग करोगे कितना मिलेगा, तो आपको होगे बारह। अब देखो ये वाला चिन्ह क्या बता रहा है, ये वाला चिन्ह बता रहा है घटाने पर कितना आना चाहिए, रूट के आगे कितना लिखा है, एक ही तो लिखा है, तो इस बारह के ऐसे गुणनखंड करना है जिसको घटाने पर कितना आना चाहिए, एक, तो आप कहोगे चार और तीन, आपके मूल क्या मिलेंगे, चार और तीन, ऐसे फैक्टर रहेंगे क्योंकि चार और तीन की गुणा करोगे तो बारह मिल जाएगा और चार में से तीन जाएगा तो कितना मिलेगा, एक। तो आपका उत्तर कितना आ गया, आपके मूल क्या आ गए, चार और तीन। अब ये वाला माइनस क्या डिनोट कर रहा है, ये वाला माइनस डिनोट कर रहा है छोटी वाली वैल्यू माइनस की होगी और बड़ी वाली वैल्यू प्लस की होगी, यही डिनोट कर रहा है, ठीक है। अब जो ये दो यहाँ से लिए थे, ये दो रूट इसके साथ में चिपका देते हैं, ये दो रूट इसके साथ में चिपका देते हैं, तो आपका उत्तर कितना आ जाएगा, प्लस का चार रूट दो और माइनस का तीन रूट दो। क्लियर है। चलो आगे चलेंगे अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न देखो क्या कह रहा है, टू एक्स स्क्वायर माइनस का फोर ब्रैकेट में फोर प्लस रूट तेरह ब्रैकेट बंद एक्स और प्लस टू अंडर रूट तेरह बराबर जीरो। क्लियर है। ऐसे प्रश्नों में कैसे हल करेंगे, देखो ये वाला प्लस है मतलब क्या कह रहा है जोड़ने पर, और ये वाला माइनस है, तो आपके उत्तर दोनों का हम आएंगे, तो आप कहोगे दोनों उत्तर प्लस में आएंगे। जब यहाँ पर होगा प्लस और यहाँ पर होगा माइनस तो दोनों उत्तर कहाँ में आते हैं, तो दोनों उत्तर आपके प्लस में आएंगे। क्लियर है। अब देखो वैल्यू क्या हो जाएगी, ये वाली जो ब्रैकेट में लिखा होगा सिर्फ आपको इसी वैल्यू को उठा करके रख देना है। ब्रैकेट में क्या लिखा है, चार प्लस रूट तेरह, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा चार और यहाँ पे क्या आ जाएगा रूट तेरह। ये दो फैक्टर बनेंगे, ठीक है, दोनों का हम बनेंगे प्लस के बनेंगे, दोनों काहे के बनेंगे, तो हम कहेंगे दोनों प्लस के बनेंगे। दूसरी चीज़ आपको क्या ध्यान रखना है, जो यहाँ पे दे रखा है, जो एक्स स्क्वायर के साथ में जो दे रखा है, यदि केवल एक्स स्क्वायर दे रखा है तब तो ठीक है, यहाँ पर देखो दो एक्स स्क्वायर दे रखा है तो हम इस क्या करेंगे, दो से डिवाइड कर देंगे। यहाँ पर तीन दे रखा है, तीन से डिवाइड करोगे, दस दे रखा है तो दस से डिवाइड करेंगे, नहीं दे रखा है एक दे रखा है तो कोई बात नहीं, एक से डिवाइड करते हैं, तो ये आपके मूल आ जाएंगे। कौन से, ये आपके मूल आ जाएंगे। इसको देखो कट भी कर सकते हो दो से, दो दूनी चार, तो आपके मूल क्या आ जाएंगे, प्लस का दो और प्लस का रूट तेरह बटे दो, यही आपके क्या हो जाएंगे, मूल हो जाएंगे। चलो अगले प्रश्न पे चलें। अगला प्रश्न देखो क्या कह रहा है। अगला प्रश्न है थ्री एक्स स्क्वायर, यही सेम आपका सवाल वही सेम उसी पैटर्न पे है, तो इसमें आपके उत्तर क्या हो जाएंगे, देखो यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है, माइनस है तो मतलब क्या है, उत्तर दोनों किस में आएंगे, उत्तर दोनों प्लस में आएंगे। पहला क्या हो जाएगा छः और दूसरा क्या हो जाएगा रूट सत्रह। जो भी ब्रैकेट में लिखा है वही आपके दोनों मूल होंगे, तो छः और रूट सत्रह किससे भाग करोगे, तो आप भाग करोगे तीन से, तो यहाँ पे तीन हो जाएगा और यहाँ पर भी तीन हो जाएगा। इसको कट करोगे तो कितना मिलेगा, ये प्लस का दो मिल जाएगा और ये रूट सत्रह, तो आपके उत्तर क्या हो जाएंगे, प्लस का दो और प्लस का रूट सत्रह बटे तीन। क्लियर है, क्लियर है। चलो अब आप एक चीज़ और ध्यान दे लीजिएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यदि आपके या एक पास में लिखे दे रहा हूँ, यदि आपका उत्तर दोनों जगह प्लस प्लस में, यदि सवाल आपके प्लस प्लस में है, यहाँ पर भी प्लस है और यहाँ भी प्लस है, क्लियर है, जब यहाँ पर भी प्लस है यहाँ पर भी प्लस है, तो आपका जो उत्तर आएगा वो क्या हम आएगा, माइनस माइनस में आएगा। किस में आएगा, माइनस माइनस में आएगा। जब कब, जब दोनों जगह आपके क्या होंगे, प्लस प्लस। ये आप ध्यान रखिएगा फैक्टर निकालते समय, जब दोनों जगह प्लस प्लस है तो आपका उत्तर माइनस माइनस में आ जाएगा। दूसरा, जब एक जगह माइनस है और इधर प्लस है, एक जगह माइनस है, पहले माइनस है फिर प्लस है, तो आपका उत्तर किस में आएगा, तो आपका उत्तर आने वाला है दोनों प्लस प्लस में। किसमें, दोनों प्लस प्लस में आएगा। क्लियर है। अब जब दोनों माइनस माइनस में होगा, यहाँ भी माइनस यहाँ भी माइनस, जब क्वेश्चन में दोनों जगह माइनस माइनस में होगा तब आपका उत्तर क्या आएगा, एक आएगा प्लस का और एक आएगा माइनस का, एक आएगा प्लस का एक आएगा माइनस का। लेकिन यहाँ पर जो छोटी वैल्यू होगी वो माइनस की आएगी। कौन सी, छोटी वैल्यू माइनस में आएगी। और जब यहाँ पर प्लस होगा और एक जगह माइनस होगा, एक जगह प्लस होगा एक जगह माइनस होगा, तब भी आपका उत्तर किस में आएगा, प्लस में और माइनस में। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे जो बड़ी वैल्यू होगी वो प्लस की होगी, ये बड़ी वैल्यू दे रखी है और यहाँ पर ये छोटी वैल्यू दे रखी है, ठीक है, यहाँ पर ये छोटी वैल्यू दे रखी है, सॉरी यहाँ पर भी ये कौन सी आएगी, एक मिनट इसको हटा देते हैं, ये बड़ी नहीं होगी, यहाँ पर भी कैसी आएगी, छोटी वैल्यू, यहाँ पर भी कैसी आएगी, छोटी वैल्यू। क्लियर है। अब देखो यदि दोनों जगह प्लस प्लस है तो आपको ये इधर वाला देखना होता है, ये प्लस का है, ये प्लस का है, यहाँ भी देखो ये प्लस का है, है ना। जब प्लस के साथ में दो प्लस वाला मिलेगा दोनों वैल्यू माइनस की, प्लस के साथ में माइनस वाला मिलेगा दोनों वैल्यू पॉजिटिव। अब यहाँ देखो माइनस होगा, यहाँ पर भी माइनस होगा, है ना। तो माइनस के साथ में जब माइनस वाला आता है तो छोटी वैल्यू माइनस की, माइनस के साथ में जब प्लस वाला आता है तो छोटी वैल्यू प्लस की। बस इतना ही कंसेप्ट आपको ध्यान में रखना है। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।